नमस्ते किसान बाईयों मैं मनोज यादव कोरोमंडल फाटिलाइजर से और आज अपने वीजय नगर के एक फिल्ड में आई हैं जांपे मस्टर्ड वीट और इससे पहले इन्होंने जो भी फसले की लगबग इनका तीम साल का एक्स्पीरियंस है ग्रोपलस का तो अच्छे ए इन्होंने ग्रोपलस का अनवों क्या पाया और आप अपने चैनल कर शीव पसुदर्शन को लाइक कीजिए और नई ने वीडियो आगे सागे जानने के लिए उस पर कोमेंट भी कर सकते हैं तो सर यह अपना ग्रोपलस आप इसके बारे में किसानों को कोई सुजाव दें औ और आपने जो यूज किया उसमें आपको क्या लगा अब तक और आप क्यों यूज कर रहे हैं खाशियत क्या थी इसकी जिसकी वज़े से आप कंटीन्यू तीन साल से कोरोमंडल के साथ जूड़े हैं मेरा नाम सचिंद्र सारण है गाह मेरा बींजवाइला है तसील पदूंपूर है जिला सरी गंगानगर है मोबाइल मेरा नंबर है चुराणमें 6118 61085 और यहां जैद सर के अंदर मेरे जमीन चक एक जेक्या में बढ़ती है और तसील यहां विजया नगर लगती है उप तसील जैद सर है तो इसका रेट कम है बिलकुल सभी लगबग पांसो के लगबग इसका बैग है डीएपी से आधे रेट के अंदर उपलब्द है और डीएपी के बराबर कार कर रहा है मैंने सरसव के अंदर 25 किलो भगे की यूज की भीय है विजाए के डाइम और यह आपके सामने असका रेटि यह मैने ग्राइँ में इसे यहां पर नर्मा नर्मे में यूज तो अभी एक महीने की फसल वेसल हो गी एक महीने की अपनी है थोड़ा इसा दिकाई है जरह है यह एक महीने के पोदे की ग्रेंडरी और अच्छी ग्रोथ और वैसे आपने विजय भी बहुत अच्छी कि यह डिस्टेंस भी पोदे से पोदे की अच्छी मेंटेन लग रही है थोड़ी थोड़ी कई चिते हैं संगनी यह जैसे पानी लगेगा थोड़ी और यह गनी हो तो अभी आप अपने नर्मे में जो आपने इल्ड बत्न क्या निकली आपकी और बाकी अरिये की तब मेरे सवा साथ कुंटल की अवरेज आई है साथ के लिए नर्मा था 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 एक आपको और मस्टर्ड में पिछली बार भी लगाई आपने लगाई पहली बार गाएक मौने पहली बार लगाई तो इसका अनुबहतो अभी आए कर रहे थे में जो और गयूं अच्छा दोनों कर रहे हैं तो उसमें क्या लोगों के और आपकी मिंगा डिफ्रेंस लगा आपको अब एक तो एक गट्टा विग एक डीएपी डाल के उतने उपस निकालने उतने में एक गट्टा बेग ग्रोप्लस के अंदर आ रही है जमीन को नुक्सान कम हो रहा है और ट्यूवेल के पानी भी अपने लगबग यूज होते ही है लगब यूज हो रही है तो उसका पीएच प्रफ़ प्रफ़ ने जमीन में जो मॉस्टर बना रहता है इसकी वज़े से जो की डीएपी में आपको डाल तो लिया आपने ग्रोथ भी दिखेगी कुछ दिन तो खुषकी आएगी हुज हादनेस और खुषकी दिखती है और जो अपने ग्रोप्लस में नहीं दिख़ा है तो अभी आप ग्रोप्लस से प्रोपर संतूष का है तो तो तीन-चार साल होगे यह संतूष भी बीज रहा हूं लेकिन आगे जैसे अब तक आप डीएपी भी थोड़ा मिक्स कर रहे हैं हां कोर के अंदर मैं डीएपी मिक्स करता हूं पहले पानी में आप थोड़ा अब यह कि आप इस बार अगर कुछ भी ना डालो सिरफ एक कट्टा नीचे विजाई कर रहे हो तो बहुत अक्साशिपिसेंट आपनी जिम्हें इनके लिए तो आप इस बार एक बिगे में इसा सर्सो में ट्राइल करें एक बिगा इसा आप जयूँँए